दोस्तों आज हम बात करेंगे एक्टिवेट सीरप के बारे में इस सीरप के क्या फायते हैं, क्या नुक्सान हैं, इसकी डोज तथा इसके उपयोग, इसके इंग्रीडियन्स, साइड इफेक्ट, साफधानी और इससे होने वाले रियक्शन के बारे में तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सबसे पहले इसके उपयोग और इसके इंग्रीडियन्स के बारे में दोस्तों, एक्टिवेट सीरप का उपयोग पाचन के लिए, बोडी की इम्मूटी बढाने के लिए, तता जिल लोगों को भूप की शमस्या है, भूप नहीं लगती है, कबज रहता है, तता गैस की शमस्या है या उसके लिए उपयोगी है यह सीरप पाचन शक्ती को बढाता है, इससे भूप अधिक लगने लगती है, तता गैस और कबज की शमस्या में राहत पदान करता है चलिए, जानते हैं अब हम इसमें मौजूद तत्वों के बारे में इसमें गुडची, सौफ, कुटकी, विडंग, नागरमोथा, जीरा, पिपली, आमलकी, यबनी, आदी, तत्वों मौजूद हैं आईए जानते हैं इसके उपयोग करने से क्या कैलाव है यह बजन बढाने में सायक है, यह कबज को कम करके राहत पदान करता है यह बुख बढ़ाने में मदद करता है, कफ को कम करता है, तता इस सीरप को पीने से पाचल शक्ती बढ़ती है आईए जानते हैं अब हम इसकी डोज के बारे में इस सीरप के सामाने तर कोई साइड़ प्रेक्ट नहीं है परन्तु दवाई की डोज का उपयो हर पीसेंट के लिए अलग-अलग होता है इसलिए आप सीरप का इस्तमाल डॉक्टर से पूछ कर ही करें अब बात करेंगे हम इसके इस्तमाल के बारे में यह सीरप डॉक्टर की सलाह से ही इस्तमाल करें सीरप की दोज या क्वांटिटी डॉक्टर के बताए गए अनसार ही करें सीरप लेने से पहले इसे अच्छी तरह हिला लें दोज डॉक्टर की बताए गए क्वांटिटी से ज़्यादा ना लें दोस्तों अब बात करते हैं हम इसके side effect के बारे में वैसे तो इसका कोई side effect नहीं है लेकिन फिर भी अगर आपको बेट में जलन, गैस, मुझ के छाले, खुजली, गवराहट या कोई भी परिशानी मैसूस होती है तो आपने डॉक्टर से तुरंग संपर्क करें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप like, share और subscribe करना ना भूलें धन्यवाद